हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आप में से कई लोग मुझे बहुत दिन बाद देख रहे होंगे, कई लोगों ने मुझे कमेंट भी किया, मैसेज किया कि गुरुजी बहुत दिन से वीडियो नहीं आ रहे हैं, कहाँ चले गए आप? कहीं नहीं गया था, सही समय का इंतजार कर रहा था कि किस टाइम पे मुझे वापस आना है। आपके PT1 हो चुके हैं, आपके मिड टर्म आने वाले हैं महीने भर बाद। मैं सिलेबस लेके आ गया, मैंने चलो सिलेबस कंप्लीट कराते हैं बच्चों का। और अब जब तक आपके बोर्ड एग्जाम नहीं हो जाते फाइनल बिल्कुल, तब तक मैं आपके साथ रहूंगा, डेली आपको लेक्चर्स मिलेंगे, ये वादा है, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्लास 10th की, जिसमें सबसे पहले हम सब्जेक्ट ले रहे हैं साइंस, और साइंस के अंदर पढ़ेंगे फिजिक्स। फिजिक्स का पहला चैप्टर लाइट, जिसको हम टॉपिक वाइज पढ़ेंगे। लाइट के अंदर दो पार्ट है, रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन। हम शुरुआत करेंगे रिफ्लेक्शन से। रिफ्लेक्शन के अंदर आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले हमारा सवाल होगा what is light, फिर हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ light ray, फिर reflection and its law, reflection के बारे में पढ़ेंगे, उसके क्या नियम होते हैं, क्या लॉ होते हैं, और कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, बेसिक क्वेश्चन प्रैक्टिस, ठीक है ना। इस बार मेरे पढ़ाने का जो तरीका है वो लेक्चर जो रहेगा वो एग्जाम ओरिएंटेड रहेगा। हम यदि कुछ लेक्चर को पढ़ रहे हैं, हम किसी टॉपिक को पढ़ रहे हैं, तो उस टॉपिक के एंड में, उस लेक्चर के एंड में जो आखिरी के 5 या 7 मिनट रहेंगे, ये तय मान लीजिए आप किसी भी लेक्चर को उठा के देख लें, आप आने वाले समय में किसी भी लेक्चर को उठा के देख लें, आपको आखिरी के 5-7 मिनट में आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। मैं आपको बताऊंगा कहां से एमसीक्यू आ सकता है, कहां से असर्शन रीजन आ सकता है, कहां से 2 मार्कर क्वेश्चन आ सकता है। ये सारी बातें हर लेक्चर के दौरान आपको मिलेंगी, हर सब्जेक्ट में देखने को मिलेगी। ये तरीका मैंने इसलिए अपना लिया है क्योंकि हमको एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग तैयारी करनी है। आई बात मेरी समझ में? इसलिए डिटेल लेक्चर बना रहा हूं, वन शॉट भी बनाऊंगा, प्रैक्टिस भी बनाऊंगा, क्वेश्चन प्रैक्टिस भी बनाऊंगा, PYQ बनाऊंगा, पर शुरुआत कर रहे हैं डिटेल लेक्चर के साथ। तो चलिए बच्चों, वेरी welcome you, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी को all the best for your future endeavours, कि अभी आप भविष्य में सब कुछ हासिल करें। और इसी शुभकामनाओं के साथ मैं चालू करता हूं इस प्यारे से लेक्चर को। कॉपी पेन निकाल लीजिए, हेडिंग लगा लीजिए, light reflection, ठीक है ना। चलिए शुरुआत करते हैं। ये हमारा लेक्चर ऑब्जेक्टिव है आज का, आपने देख ही लिया है। सबसे पहले बात करते हैं what is light. Simple सा आंसर है भैया, light is the form of energy by which we can see the objects. सही बात भी है, लाइट एक एनर्जी का ऐसा फॉर्म है जिसके कारण हम दूसरे ऑब्जेक्ट्स को देख पाते हैं। कि लाइट जब किसी ऑब्जेक्ट से टकराती है और टकरा के हमारी आंखों तक पहुंचती है, तब वो ऑब्जेक्ट हमें विजिबल होता है। फॉर एग्जाम्पल, ये मेरे पीछे हमें व्हाइट बोर्ड है, ये मुझे दिख नहीं रहा है। लाइट इससे टकरा तो रही है पर इससे टकरा के मेरी आंखों तक नहीं पहुंच पा रही, इसलिए ये मुझे नहीं दिख रहा है। ये जो बोर्ड है इस समय व्हाइट बोर्ड, मैं इसको महसूस कर पा रहा हूं पर देख नहीं पा रहा। क्यों नहीं देख पा रहा? लाइट इससे टकरा तो रही है पर टकरा के मेरी आंखों तक नहीं पहुंच रही, इस कारण मैं इसे नहीं देख पा रहा। ऐसे मेरे सामने अभी 2-3 ऑब्जेक्ट है, ये फोन है जिससे मैं अभी वीडियो बना रहा हूं, मैं इसको देख पा रहा हूं। क्यों देख पा रहा हूं? क्योंकि लाइट इससे टकरा रही है और टकरा के कहां पहुंच पा रही है? मेरी आंखों तक पहुंच पा रही है। तो light is the form of energy by which we can see the objects. बहुत सिंपल था। शुरुआत करते हैं आप टाइप्स ऑफ light ray से। हेडिंग लगाए, यहां से आपका लेक्चर शुरू होता है।
Types of light ray. थोड़ी राइटिंग मेरी ज्यादा अच्छी है पिछले साल से, कई लोग बच्चे जानते हैं राइटिंग के लिए, तो मैं आप लोगों को बहुत बार सॉरी बोल चुका हूं। टाइप्स ऑफ light ray सबसे पहले पढ़ेंगे डाइवर्जेंट। डायग्राम जरूर बनाते चले। ये होती है divergent light ray. Divergent, LR मतलब light ray. Divergent light ray का मतलब ये होता है एक पॉइंट से निकलने वाली लाइट रे। आपने ऐसी लाइट रे बहुत सारी देखी है। आप सबके घर में ट्यूबलाइट होंगे, बल्ब होंगे, हेलोजन होंगे। आप क्या देखते हो, लाइट जब निकलती है तो वो बल्ब एक जगह पे लगा हुआ है, पर लाइट पूरे कमरे में फैल जाती है। जिस मान लो एक एक्सपेरिमेंट करना है तो पूरे कमरे में अंधेरा कर लेना अभी 7, 7:30, 8 बजे रात के समय, ज्यादा रात मत करना, नहीं तो मोमबत्ती दिया जलाओ कोई भूत प्रेत समझ लेगा तो हो गया काम, खेल डल गया वहीं के वहीं। ऐसा काम मत करना, ठीक है ना। अंधेरा हो जाए कमरे में तो दिया जलाना, जैसे ही दिया जलाओगे, मोमबत्ती जलाओगे तो पूरे कमरे में रोशनी हो जाएगी। ऐसा थोड़ा ना जहां दिया जलाया वहीं होगी, जहां मोमबत्ती जलाई वहीं पूरे कमरे में रोशनी हो गई। क्यों? क्योंकि वो कैसी लाइट रे है, डाइवर्जेंट लाइट रे। ये सोर्स हो गया, this point is the source of light, और लाइट पूरी जगह पे फैल रही है, सोर्स से निकल के हर जगह फैल रही है, इसे हम डाइवर्जेंट लाइट रे कहते हैं। डाइवर्जेंट लाइट रे कौन देते हैं? डाइवर्जेंट लाइट रे सबसे पहले तो रियल ऑब्जेक्ट देते हैं। कौन देते हैं? Real object. ऐसे रियल ऑब्जेक्ट जो हमारे नियर बाय है, नियर बाय रियल ऑब्जेक्ट भी है और नियर बाय भी है, जो हमारे बहुत पास होते हैं। एग्जाम्पल बल्ब, कैंडल, ऐसा कोई भी ऑब्जेक्ट जो हमारे पास में है, इल्यूमिनेटेड ऑब्जेक्ट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि तुम किसी भी, मान लो एक चेयर पड़ी हुई है, तुम कहोगे भैया ये भी हमारे पास में, लाइट क्यों नहीं दे रहा? भाई उसके पास खुद की लाइट होनी चाहिए तब। अगर ऐसा कोई ऑब्जेक्ट है जिसके पास खुद की लाइट है और वो हमारे पास में है तो उससे निकलने वाली लाइट कैसी होगी? डाइवर्जेंट लाइट रे होगी। उससे निकलने वाली लाइट रे कैसी होगी? डाइवर्जेंट होगी। कॉपी कर लीजिए इसे, फिर सेकंड टाइप पे चलते हैं। हो गया, मिटा रहे हैं, चलो मिटा रहा हूं। अब इसके बाद बारी आती है पैरेलल। पैरेलल लाइट रे कौन देते हैं? पैरेलल लाइट रे भी हमारे रियल ऑब्जेक्ट देते हैं। पैरेलल लाइट रे भी हमारे रियल ऑब्जेक्ट देते हैं, बट ऐसे जो हमसे बहुत दूर होते हैं, ऐसे ऑब्जेक्ट जो हमसे बहुत दूर होते हैं। एग्जाम्पल के लिए सन, सूरज से निकलने वाली जो रोशनी है उसको पैरेलल लाइट रे माना जाता है। सूरज से जो आने वाली रोशनी है, सन से जो लाइट आती है, उसको क्या माना जाता है? पैरेलल माना जाता है। मतलब अगर कभी आपको यहां पे अगर आप लोग न्यूमेरिकल की तैयारी भी यहीं से करना चाहते हैं तो आपको एक नोट बना के पॉइंट लिखना चाहिए कि अगर आगे कभी लेक्चर में या कभी भविष्य में हमारे सामने एक प्रश्न आता है, एक क्वेश्चन आता है, और क्वेश्चन ये है, an object is placed at a very long distance, An object is placed at a very long distance, एक ऑब्जेक्ट को बहुत दूर डिस्टेंस पे रखा गया है। अगर बोल दिया उसने डिस्टेंस मेंशन नहीं करी, सर बोल दिया an object is placed at a very long distance, तो उससे आने वाली लाइट रे आपको कैसी कंसीडर करनी है? उससे आने वाली लाइट रे आपको पैरेलल कंसीडर करनी है। और यदि बोल दिया गया ऑब्जेक्ट 10 मीटर पर रखा है, 20 मीटर पर रखा है, 100 मीटर पर रखा है, 1 किलोमीटर पर रखा है, यदि डिस्टेंस मेंशन कर दी है तो आपको उस ऑब्जेक्ट से निकलने वाली लाइट रे कैसी माननी पड़ेगी? डाइवर्जेंट। यदि डिस्टेंस मेंशन नहीं करी, सर बोल दिया an object is placed at a very long distance, you have to consider light ray parallel, क्योंकि रियल ऑब्जेक्ट जो कि हमसे बहुत दूर होते हैं उनसे निकलने वाली लाइट रे हम क्या मानते हैं? Parallel. Example sun. I hope ये क्लियर हो गया होगा, ये भी नोट कर लिया आपने, नोट भी लिख लिया होगा। तीसरी प्रकार की जो लाइट रे होती है वो होती है कन्वर्जेंट। तीसरी प्रकार की जो लाइट रे होती है कन्वर्जेंट, ऐसी तुमने नहीं देखी होगी, डायरेक्टली नहीं देखी होगी तुमने, with the help of mirror and lens देखा होगा, with the help of mirror and lens तुमने ये देखा होगा। कन्वर्जेंट, कन्वर्जेंट मतलब देखो ये लाइट रे जो है किसी सोर्स से निकल के आ रही होगी पर एक पॉइंट पे इकट्ठी हो रही है, तुमने ऐसा नहीं देखा। तुमने कभी ऐसा देखा है बल्ब से जो लाइट निकल रही है वो एक जगह पे जाके इकट्ठी होगी? नहीं, उसका लाइट का काम ही है फैलने का। ऐसी लाइट रे आप किसकी मदद से देखते हो? लेंस और मिरर। पर यहां अभी लेंस और मिरर तो हमने सीखा ही नहीं, लेंस और मिरर की हम बात ही नहीं कर रहे। मैं तो आपसे डायरेक्ट कह रहा हूं, क्या आपने डायरेक्ट ऐसी कोई लाइट रे देखी जो कन्वर्ज हो रही है? नहीं, हमने नहीं देखा, इसलिए हम कहते हैं कन्वर्जेंट लाइट रे कौन देते हैं? Virtual object. Virtual object कौन? भूत, प्रेत, आत्मा, मजाक कर रहा हूं, ठीक है ना। वर्चुअल ऑब्जेक्ट के बारे में भी पढ़ाई करेंगे क्या होता है, पर अभी के लिए इतना काफी है कि जो कन्वर्जेंट लाइट रे होती है वो कौन देते हैं? वर्चुअल ऑब्जेक्ट देते हैं। I hope clear हो गया होगा कॉन्सेप्ट। चलिए आप नोट्स बनाते जा रहे होंगे। टाइप्स ऑफ लाइट रे के बाद बारी आती है हमारी सबसे मेन डेफिनेशन आज के लेक्चर की, reflection of light. और आप बहुत बचपन से पढ़ते आ रहे हैं भैया रिफ्लेक्शन क्या होता है। मेन चीज तो कई लोग इसमें पढ़ने बताऊं क्या बैठे हैं, अरे भैया सीधे स्फेरिकल मिरर के न्यूमेरिकल कराओ भैया, PYQs कराओ। यार देखो किसी भी लेक्चर की जब शुरुआत होती है ना, भले ही घर में 100 सीढ़ियां हो, पांव तो पहली पे रखते ही है ना, बस ये पहली सीढ़ी पे पांव रख रहे हैं। बहुत जल्द आ जाएंगे न्यूमेरिकल्स पे, पेशेंस रखो, इतने दिन रखा है, इत्मीनान रखो, जरूर आगे तक पहुंचेंगे। reflection of light, ठीक है ना। reflection of light क्या होता है भैया? Bouncing back of light from a polished surface. Bouncing back of light from a polished surface. जब कोई एक लाइट रे आती है किसी पॉलिश्ड सरफेस पर टकराती है तो वो जिस मीडियम से आती है उसी मीडियम में वापस लौट जाती है। जब कोई लाइट रे आती है किसी पॉलिश्ड सरफेस पे टकराती है तो वो जिस मीडियम से आती है उसी मीडियम में वापस लौट जाती है। This concept और we can say that this phenomena of light is known as reflection of light, और in small definition, the bouncing back of light from a polished surface. The bouncing back of light from a polished surface is known as reflection of light. यहां पे मैं एक प्रॉपर डायग्राम बना रहा हूं, आप लोग भी बनाइएगा, ठीक है ना। इस पॉइंट को नाम दे देते हैं O A B N, ये आई ये आर, सब कुछ मेंशन कर रहा हूं। देखो AO, AO क्या होगा? इंसिडेंट रे, वो वाली रे जो टकरा रही है। OB क्या होगा? Reflected ray, reflected ray. Angle I क्या होगा? Angle of incidence, angle of incidence. Angle R क्या होगा? Angle of reflection. ज्यादा नीचे तो नहीं लिख दिया, नहीं तो पता चले बाद में कट जाए। अरे नहीं यार, बहुत जगह है, ठीक है ना। AO incident ray, OB reflected ray, angle I angle of incidence, angle R angle of reflection. तुम कहोगे भैया ये सब तो मालूम है, ON क्या है, उसको डेड डैश क्यों बनाया? ये बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है, कई लोग इसको गलत समझ लेते हैं। ON कोई रे नहीं है, ON is not a ray, it's just a normal. Normal यानी कि ये मान सकते हो it's a perpendicular, perpendicular एक इमेजिनरी लाइन है, परपेंडिकुलर है। ये सरफेस के साथ कितना डिग्री बना रहा है, ये देखो मिरर के साथ कितना डिग्री बना रहा है, ये 90 डिग्री बना रहा है, ये सरफेस के साथ 90 डिग्री बना रहा है। ON is just a perpendicular, इसको कई लोग नॉर्मल भी कहते हैं। It is making an angle 90 degree with the horizontal surface, it's just a normal. तुम कहोगे फिर बनाया क्यों, यूज क्या है? It's a reference line. ON एक वो रेफरेंस लाइन है जिसकी मदद से, ये वो रेफरेंस लाइन है जिसकी मदद से सारे के सारे एंगल बनाए जाते हैं। जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो रेफरेंस लाइन की मदद से बनाया गया है, जो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है वो भी रेफरेंस लाइन की मदद से बनाया गया है, जिससे आपको कल के दिन कंफ्यूजन ना हो। इसलिए मैं एंगल आई और एंगल are के बारे में आपको एक बात और बताना चाहता हूं, जिससे कल के दिन आपको न्यूमेरिकल करते समय कोई डाउट ना आए। आप इसको जरूर नोट डाउन करिएगा कि एंगल आई तो मैंने आपको बता तो दिया एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है, पर आपको जानना जरूरी है किसके बीच का होता है। सुनिए, angle between incident ray and normal, इसके अलावा एंगल ऑफ इंसिडेंस कुछ नहीं होता। जो नॉर्मल और इंसिडेंट रे है इसके बीच के एंगल ही एंगल ऑफ इंसिडेंस कहलाता है। कई लोग एंगल ऑफ इंसिडेंस में यहां कंफ्यूज हो जाते हैं, मतलब टकराने का एंगल, फिर वो कहीं टकरा रहा। भैया चेक करना है आपको कि एंगल ऑफ इंसिडेंस अगर बात हो रही है तो कौन सा एंगल की बात हो रही है, क्या वो इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का एंगल है? यदि हां तो आप सही है। नॉर्मल और एंगल ऑफ इंसिडेंट रे के बीच का जो एंगल है वही एंगल ऑफ इंसिडेंस कहलाएगा।
Angle of reflection क्या होगा इस हिसाब से जरूर लिखिएगा ये नोट्स में, क्योंकि आगे अभी इसी लेक्चर में न्यूमेरिकल कराऊंगा, फंसोगे फिर। Angle between reflected ray, angle between reflected ray and the normal, angle between reflected ray and normal, angle between reflected ray and normal. आप हमेशा याद रखें ये चीज, अभी क्वेश्चन सॉल्व करते समय तो मैं आगे काम आएगी ये चीज कि नॉर्मल जो है it's not a ray, it just a reference line. Normal नहीं, नॉर्मल कोई रे नहीं है, तभी डॉट नहीं बना है, डॉटेड बना है। देखो बोल्ड मतलब रे है, डॉटेड बना है मतलब it just a normal, ये रे नहीं है, ये सिर्फ एक रेफरेंस लाइन है जिसकी मदद से हम एंगल बनाते हैं। एंगल आई क्या होगा? Angle between incident ray and normal. Angle R क्या होगा? Angle between reflected ray and normal. I hope ये क्लियर हो गया होगा सब कुछ, डायग्राम आपने बना लिया होगा। चलिए मिटा रहे हैं। चलिए अब आते हैं लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन पे। लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन बड़े आसान है ये भी। लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन पहला है angle of incidence is always equal to angle of reflection. पहला नियम क्या है? Angle of incidence is always equal to angle of reflection. Words में आप लोग लिख लेना, angle of incidence is equal to angle of reflection. दूसरा है incident ray, normal and reflected ray. Incident ray, normal and reflected ray lie on a same plane, lie on a same plane. ये तीनों के तीनों एक ही प्लेन में होते हैं, हवाई जहाज में नहीं, तीनों एक प्लेन में होने का मतलब ये है। ये देखो, ये मिरर है, मिरर या पॉलिश्ड सरफेस है, ये इंसिडेंट रे, ये रिफ्लेक्टेड रे और ये नॉर्मल। एक्चुअली में ये तीनों क्या है? तीनों एक ही प्लेन में है, तीनों एक ही प्लेन में है। और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ऐसी कोई बात नहीं है इसके लिए, जस्ट लिखने के लिए बात थी कि angle of incidence is always equal to angle of reflection. Incident ray, normal and reflected ray lie on a same plane. ये लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन। चलिए इससे रिलेटेड कुछ बेसिक से क्वेश्चन कर लेते हैं। मैंने आपका ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करा, देखा मैंने बेसिक सा लेक्चर था, जस्ट इंट्रोडक्टरी लेक्चर था, तो मैंने इसको बहुत जल्दी करा दिया है ना। वो प्रॉमिस आपको पूरा करके दे रहा हूं जो मैंने आपसे कहा था, हर 2 या 3 मिनट आखिरी लेक्चर के क्वेश्चन जरूर रहेगा। तो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए, ठीक है ना। A light ray striking on a mirror making an angle 30 degree. A light ray striking on a mirror making an angle 30 degree. Find angle I and angle R. Angle I and angle R आपको बताना है।
A light ray striking on a mirror making an angle 30 degree with horizontal. अब होगा क्या, कई लोग जल्दबाजी में अगर ये एमसीक्यू आ गया तो एंगल I 30 degree, law पढ़ रखा है भैया दोनों बराबर होते हैं तो आर भी 30 डिग्री। नहीं, ऐसा नहीं होगा भाई, ऐसा नहीं होगा, ध्यान रखें इस बात का। फिर वही बात मैं आपको बता रहा हूं कि आपको याद रखना है, यदि एंगल ऑफ इंसिडेंस है तो वो किसके बीच में होगा, नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच में। यदि एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है तो वो किसके बीच में होगा, रिफ्लेक्टेड रे एंड नॉर्मल के बीच में। ये तो सरफेस के साथ बना है, ये तो नॉर्मल है ही नहीं, ये इंसिडेंट रे है पर ये नॉर्मल नहीं है। You have to draw normal. Normal मतलब सरफेस के साथ परपेंडिकुलर बनाती हुई लाइन, परपेंडिकुलर बनाती हुई लाइन। ये है एंगल आई, और ये लाइट रे ऐसी गई है तो इसके जैसी बिल्कुल यहां चली जाएगी। ये है एंगल are, थोड़ा सा बड़ा दिख रहा है डायग्राम, थोड़ा सा चलता है, ठीक है ना। अब आपको ये मालूम है ये टोटल एंगल कितना है, आपको ये मालूम है I plus 30 is equal to 90। ये देखो, क्योंकि ये नॉर्मल है, नॉर्मल से लेकर सरफेस तक का एंगल 90 डिग्री होगा, तो I plus 30 is equal to 90, तो I is equal to 90 minus 30, I is equal to what, 60 degree. और अगर I 60 है तो एंगल R भी 60 ही होगा। एंगल R भी क्या होगा, 60 होगा, because law of reflection हमसे कहता है angle of incidence is always equal to angle of reflection. Angle of incidence is always equal to angle of reflection. I hope आपको क्लियर हुआ होगा कि मैंने आपसे क्यों बार बार मेंशन करा आई और आर के बारे में इतना मेंशन, और नॉर्मल को मैंने इतनी इंपॉर्टेंस क्यों दी। ये क्वेश्चन वो गलत करवा लेते हैं कई बार जल्दबाजी में, एग्जाम प्रेशर, वो 3 घंटे का असर, तो उस दौरान बच्चे कॉन्सेप्ट थोड़ा सा भी गड़बड़ा गया। तो आपको याद रखना है जो आई है ये किसके बीच में है, नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच में। आपको याद रखना है जो आर है ये किसके बीच में है, नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में। बस उसके बाद कोई कंफ्यूजन है ही नहीं। चलिए एक ट्रिक क्वेश्चन और कर लेते हैं। A light ray is striking on a mirror along the normal. Question उन्होंने आपको डायग्राम नहीं दिया, डायग्राम मैं बना के दे रहा हूं। A light ray striking on a mirror along the normal, along the normal मतलब सरफेस के साथ 90 डिग्री बना रहा होगा। A light ray striking on the mirror along the normal, find angle I, angle R, find angle I and angle R. बताइए, a light ray striking on along the normal, along the normal आ गई एक लाइट रे, ये इंसिडेंट रे है और ये अलोंग the normal आ गई, मतलब अगर ये नॉर्मल है तो ये इंसिडेंट रे भी हो गई, दोनों एक ही जगह पे चल रहे हैं, मतलब दोनों के बीच का एंगल कितना होगा, दोनों के बीच का एंगल कितना होगा, 0 डिग्री। तो एंगल ऑफ इंसिडेंस 0, तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी 0। लाइट रे जैसा आ रही वैसा का वैसा वापस लौट जाएगी। कई लोग गलती यहां क्या करेंगे, अगर लाइट रे आ रही 90 डिग्री पे तो उन्होंने एंगल ऑफ इंसिडेंस 90 डिग्री बता दिया। नहीं, ये गलत हो जाएगा भैया, ये गलत हो जाएगा।
If light rays coming along the normal, along the normal मतलब ये है, ये नॉर्मल हो गया और ये इंसिडेंट रे हो गई। अगर वो अलोंग the normal आई तो ये दोनों पैरेलल हो गए कि नहीं मान लो, और दो पैरेलल लाइन के बीच का एंगल हमेशा 0 डिग्री होता है, 90 डिग्री ये होता है। दो पैरेलल लाइन के बीच का एंगल कितना होगा? 0 डिग्री। ये तो बिल्कुल अलोंग the normal आ रही, अलोंग the normal मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंस 0 डिग्री, और अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस 0 है तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी 0 होगा। I hope lecture पसंद आया होगा। चलिए सेकंड लेक्चर का इंतजार करिए। सेकंड लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे कुछ बेसिक सी बातें प्लेन मिरर के बारे में, स्फेरिकल मिरर के बारे में, रियल इमेज और वर्चुअल इमेज के बारे में। इसका मतलब इस चैप्टर का थर्ड लेक्चर से आप लोग न्यूमेरिकल करना चालू हो जाएंगे। तो वेट एंड वॉच, बस पढ़ते रहिए, खुश रहिए।